नमस्कार। सो जैसा कि मैंने पहले भी कहा था, हरियाणा में इस साल वो जो बॉन्ड था, जो 40 लाख का बॉन्ड आया था, वो अब सख्ती से लागू हो गया है। जी हाँ, वैसे तो जो लोग ऑल इंडिया कोटा के भी थे, जब वो रिपोर्टिंग करने पहुंचे, क्योंकि लोग ना मजाक में ले रहे थे, जब से 2020 में आप लोग ध्यान कीजिए, पहली बार ये बॉन्ड आया था, 2020 के सेशन में आ गया था, लेकिन 20 और 21 में क्या हुआ कि लोगों से खाली साइन कराए गए, जबकि जो असली बॉन्ड था, अगर आप इस समय वेबसाइट पे जाएंगे हरियाणा काउंसलिंग की, तो सारे 2022 के अपडेट्स हैं, सिर्फ दो उन्होंने नोटिस पुराने चिपका रखे हैं जिसमें ये बॉन्ड भी है, आप उसको पढ़ सकते हैं, जो 4 पेज का बॉन्ड की डिटेल थी। और उस डिटेल में क्लियरली लिखा हुआ है कि पहले पैसे देने हैं, कि या तो बच्चा दे देगा पैसे, मतलब सारे नहीं देने, 10-10 लाख रुपए हर साल देना है, या जिसके पास गरीब है उसको बैंक सरकार लोन दिलाएगी। और बाकी सब टर्म्स एंड कंडीशंस हैं ही कि अगर आप सर्विस करोगे तो सरकार आपके पैसे देगी, आप सर्विस नहीं करोगे गवर्नमेंट के लिए तो आप अपने पैसे दोगे इस लोन के। सो 20 और 21 के सेशन में थोड़ा सा मजाक में हो गया काम, लोगों ने खाली पेपर पे साइन कर दिए जो इनका बॉन्ड का पेपर था। लेकिन अब 2022 के एडमिशन में ये रूल काफ़ी सख्ती से लागू हो गया है और वहाँ पर इस समय बैठे हुए हैं IDBI bank, just to tell you, हम गए थे, हमारे स्टूडेंट्स गए थे, तो IDBI bank के साथ आप कोलेबोरेशन में वहाँ बैंक वाले बैठे हैं और बाकायदा आपका लोन पास हो रहा है। और वो लोन आप IDBI से लेके सरकार को दे रहे हैं, लेकिन वो स्टूडेंट के नाम पे लोन हो रहा है और पेपर लेके बैठे हैं स्टूडेंट से अब लोन पेपर पे साइन कराए जा रहे हैं, बॉन्ड पेपर पे नहीं। तो अब अब बच्चा, और ऑफकोर्स कोलेटरल फ्री लोन मिल रहा है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन अब पेरेंट्स को मालूम है कि अभी तक शायद ना मुझे किसी पेरेंट्स ने बोला कि सर 2021 में तो हमें ये लगा ठीक है पेपर पे साइन किया है, कल को हम मुकर जाएंगे, कौन सा सरकार हमें ढूंढ रही है, हमारे पीछे आ रही है। लेकिन अब तो लोन पेपर है, अब तो बैंक में आपका लोन का खाता चालू हो गया और bank will recover from you अगर आपने पढ़-, पढ़ाई के बाद पैसे नहीं दिए। तो जो लोग भी हरियाणा में एडमिशन लेने वाले हैं उनको अब सोचना पड़ेगा। और मेरे पास जिनके फ़ोन आए, very frankly parents are planning for petition, और लोगों ने मुझसे भी कहा सर आप बताइए कि आपका क्या टेक है इसमें, you know as a person, as a human, जो ये बॉन्ड है ये सही है कि गलत है, मतलब सरकार इतना पैसा क्यों ले रही है, सरकार को नहीं लेना चाहिए। पूरे हिंदुस्तान में इस तरह से कुछ नहीं है कि सरकारी में आपको इतना बॉन्ड देना पड़ रहा है, और वो भी 7 साल। देखिए यूपी वगैरह में भी बॉन्ड्स हैं, कहीं साल का है, कहीं 2 साल का है, कहीं 5 लाख का है, कहीं 10 लाख का है। बट प्रैक्टिकली हरियाणा ने क्या कर दिया, अगर हम इस एडवांस लोन को छोड़ दें, भाई बाकी गवर्नमेंट्स कहती हैं ठीक है 1 साल और 5 लाख, 2 साल और 10 लाख, है ना, ऐसे बॉन्ड्स हैं जिन्हें हम सर्विस बॉन्ड कहते हैं। बट हरियाणा ने प्रैक्टिकली दे दिया आपको 7 साल एंड 40 लाख का बॉन्ड। इस मोर लाइक जो AFMC का होता था कि 7 साल सर्विस करो नहीं तो 40 लाख का बॉन्ड, और 7 साल के अंदर भी अगर आप 3 साल में छोड़ दो तो प्रैक्टिकली 20 लाख आप चुका दोगे, बाकी 20 लाख आपके बचे होंगे वो आपको देने पड़ेंगे। तो बॉन्ड के हिसाब से अब हरियाणा बन जाता है इंडिया के सबसे मुश्किल सर्विस बॉन्ड।
सात साल प्लस बीस लाख, चालीस लाख। और इस साल हो गया सख्ती से लागू, क्योंकि मतलब शायद बाकी बाकी जितने भी स्टेट गवर्नमेंट्स हैं वो तो सिर्फ पेपर पे साइन कराते थी ना, और जब बच्चा छोड़ता था तो फिर आप पैसे दे दो। यहाँ तो एडवांस में लोन लिया जा रहा है, बहुत सख्ती। So definitely all India quota वालों के लिए तो ये है कि भाई जो मेरे पास खबर आई है, राउंड वन में जीरो रिपोर्टिंग है। That means all India quota के जितने बच्चे हैं वो कहीं ना वो शायद नॉर्थ ईस्ट या गुवाहाटी जाना पसंद करेंगे बजाय कि रोहतक में फंसने के। शायद पीजीएमएस में फिर भी आ जाएं या ईएसआई की जो सीट हो गई जो मैं बार बार कहता हूँ। लेकिन बाकी जो कॉलेज है कल्पना चावला या जो नया कॉलेज खुला अटल बिहारी वाजपेयी फरीदाबाद में, फिलहाल ज़ीरो रिपोर्टिंग है, ज़ीरो। और जो हरियाणा के स्टेट से भी जिसको सीट मिली है उनका भी जो इंटरेस्ट है वो काफ़ी कम है। हाँ, लेकिन क्या होगा, देखिए मरते क्या ना करता। समस्या ये है कि इंडिया में प्राइवेट कॉलेज कौन सा फ्री है। तो अगर आप ये सोचें कि मैं सरकारी में नहीं लूँगा, लेट से आप 605 नंबर वाले हो, आप ऑल इंडिया कोटा में चले गए, बट जिसको ऑल इंडिया कोटा में सीट नहीं मिलेगी और जिसको डॉक्टरी करनी है, अब इंडिया का सबसे सस्ता अभी जो केरला का प्राइवेट कॉलेज है पैकेज, वो भी तो आपको पचास लाख का पड़ता ही है ना। तो बंदा सोचेगा कि जी मैं उतने पैसों में फिर अपने हरियाणा में ही पढ़ लूँ, बॉन्ड दे दूंगा, मतलब सो I don't think इसमें एडमिशन्स में कोई फ़र्क पड़ेगा वेरी फ्रैंकली, क्योंकि जो 580, 570 नंबर वाले जो उठ के केरला कर्नाटका जा रहे थे, अब वो वहाँ जाने के बदले अपना लोकल हरियाणा में एडमिशन ले लेंगे। हाँ, ये ज़रूर है जो मेरी गट फील कहती है कि छः ऑल इंडिया कोटा मतलब सारे हरियाणा के टॉपर बच्चे जिसको भी ऑल इंडिया कोटा में मौका मिलेगा वो वहाँ चला जाएगा। तो देखिए मैं बाबा समझाता हूँ कि अभी तक क्या होता है, दिल्ली, हरियाणा, बिहार, राजस्थान की कट ऑफ तो ऑल इंडिया कोटा से ऊपर जाती है। जैसे इस बार दिल्ली में उम्मीद तो ये है कि सरकारी सीट 640 पे भी नहीं मिलेगी जनरल वाले को, जबकि ऑल इंडिया कोटा से आपको 600 नंबर पे मिल जाती है। तो दिल्ली ये चार स्टेट ज़्यादा कॉम्पिटिटिव है। हरियाणा में जो राउंड वन की भी वो गई है वो 610 गई है आखिरी। अब जितने भी मतलब छः मतलब ऑल इंडिया कोटा की कट ऑफ अगर मैं 600 मान लूँ तो मेरी गट फील है कि 600 के ऊपर के हरियाणा के सारे बच्चे ऑल इंडिया कोटा में चले जाएंगे, वो हरियाणा में एक भी सीट में एडमिशन नहीं लेंगे। विच मीन्स हरियाणा स्टेट में एडमिशन शुरू होगा ऑल इंडिया कोटा की कट ऑफ के बाद। पाँच सौ पचानवे, पाँच सौ नब्बे, पाँच सौ पचासी, पाँच सौ अस्सी नंबर वाले, अब उनके पास ऑप्शन होती है केरला का प्राइवेट या हरियाणा का प्राइवेट, हरियाणा का सरकारी। क्योंकि अब हरियाणा के सरकारी में भी मान के चले कि हमें चालीस लाख रुपए देने हैं प्लस हॉस्टल वगैरह, और केरला में भी इतने खर्चा होता है, सात लाख इंटू साढ़े चार साल, वहां पर भी हमारी इतनी फीस जाती है। क्योंकि सात साल का बॉन्ड इतना लंबा है, और जो सरकारी बच्चे हैं पाँच सौ अस्सी, पाँच सौ नंबर ला रहे हैं, उनको मालूम है कि हम तो अपना पीजी पहले नहीं तो दूसरे राउंड में निकाल लेंगे। So for all practical purpose हमको चालीस लाख रुपए देने ही पड़ेंगे। तो जब चालीस लाख रुपए की फीस हम सरकार में दे रहे हैं तो पैंतालीस लाख की फीस में तो मुझे कर्नाटका में एडमिशन मिल जाएंगे, और अड़तीस लाख की फीस में, पैंतीस लाख की फीस में केरला में मिल रहे हैं। तो अब ये बच्चे can actually choose between Kerala, Karnataka, हरियाणा सरकारी कॉलेज या फिर for that matter Tata Manipal जो 16 लाख की फीस ले रहा है और वहां पर भी हॉस्टल मिला के चौसठ लाख ही पड़ रहे हैं आपको, राइट। मतलब students will be thinking like that. इसका इम्पैक्ट ये हो सकता है कि कोई 570-75 नंबर वाला बच्चा है जो हरियाणा कोटा के एलिजिबल है, शायद उसको इस बार सीट मिल जाए, क्योंकि 585 वाले बच्चे तो फिर देखेंगे ना कि भाई मैं अपना पैसा हरियाणा में मेवाती के लिए या नए कॉलेज अटल बिहारी वाजपेयी जिसका पहला ही बैच है उसमें दूं, या मैं कर्नाटका में अगर मुझे बेंगलोर में केम्पे गौड़ा या अंबेडकर मिल रहा है या विदेही मिल रहा है या राम्या मिल रहा है तो मैं वहां जाऊं, राइट। ये सब होने वाला है। ये पॉलिसी को के विपक्ष में बहुत, जो हरियाणा के लोकल लोग हैं जो 85% स्टेट कोटा के लिए एलिजिबल हैं, उनके साथ बहुत बड़ा अन्याय है, डेफिनेटली अन्याय है वीज़ा विस इंडिया। उनको आवाज़ उठानी चाहिए, उठा भी रहे हैं, कोर्ट में तो केस चल ही रहा है पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट में पिछले 2 साल से जब से पॉलिसी आई थी, पेरेंट्स ने भी डाल रखा है। मेरी अपील रहेगी कोचिंग सेंटर्स को डालना चाहिए, वरना अगर ये रूल नहीं हटा तो शायद हरियाणा डोमिसाइल जीरो हो जाएगा। मतलब जो भी टॉपर बच्चे हैं 600 से ऊपर नंबर वाले, वो कहेंगे भैया हरियाणा का डोमिसाइल रखने से अच्छा है मैं इलेवन ट्वेल्थ पंजाब से कर लूँ, ताकि कम से कम मेरे पास पंजाब का डोमिसाइल आए। दिल्ली तो चलो बहुत कॉम्पिटिटिव है, या मैं उत्तराखंड से कर लूँ टेंथ इलेवन ट्वेल्थ जो हमने भी बात की थी, यूपी से कर लूँ इलेवन ट्वेल्थ तो यूपी का मिल जाएगा, सॉरी टेंथ इलेवन ट्वेल्थ तीनों साल, तो देर वुड बी कॉम्पिटिशन और लोग हरियाणा के बच्चे भी बाहर जाके अपनी टेंथ इलेवन ट्वेल्थ करेंगे, कोचिंग भी शायद बाहर जाके करेंगे, तो हरियाणा की मार्केट भी सारी ख़राब होगी कोचिंग वालों के लिए, तो उनको भी अपील करनी चाहिए। और ओवरऑल जनरली तो देखिए 40 लाख का बॉन्ड तो बहुत ज़्यादा हो गया ना, अगर हम इसको बॉन्ड के मद्देनजर देखें, मतलब इंडिया में हाईएस्ट हो गया, तो उसके खिलाफ डेफिनेटली होना चाहिए। और इस साल की अगर मैं स्ट्रेटजी की बात करूँ तो देखिए जो 580-85 नंबर वाले हैं जो केरला कर्नाटका जा रहे थे, शायद आपको हरियाणा का सरकारी कॉलेज मिल जाए पढ़ने के लिए, अगर आप पेशेंटली वेट करें और राइट स्ट्रेटजी के साथ आगे चलें। हमारी हेल्प चाहिए, हमारी premium counseling चाहिए, 9643362320 पे कॉल कीजिए, मुझसे बात कीजिए and you can be our client. Okay, नमस्कार, आपका दिन शुभ हो, बाय बाय।